Education में अपने चैनल में आपका स्वागत करता हूँ। इकाई 8 उत्तर पश्चिमी परा क्षेत्रीय संबंध में अरब गजनवी। उद्देश्य प्रस्तावना। 8वीं शताब्दी में सिंध अरब विजय से पहले सिंध अरब आक्रमण के लिए कारण मोहम्मद बिन कासिम और अरब आक्रमण। परा क्षेत्रीय संबंध। भारत में तुर्क महमूद गजनी और हिंदू शाही। मोहम्मद गजनी की गंगा घाटी में आक्रमण, जरूद्दीन मोहम्मद गोरी, तराइन की लड़ाई 1191 1192, उत्तरी गंगा घाटी में तुर्की विस्तार, चंदवार की लड़ाई 1194 तुर्की सफलता और राजपूतों की विफलता के कारण। उपसार सारांश। उद्देश्य। इस पाठ को पढ़ने के बाद आप निम्न समझ सकेंगे। पश्चिमी भारत में अरब आक्रमण और उसके प्रभाव का विस्तृत विवरण, भारत में इस्लाम के आगमन और इसके दीर्घकालीन प्रभाव, एक सीमांत क्षेत्र का इतिहास और पश्चिमी में तुर्की विकास, तुर्कों द्वारा उत्तरी भारत की विजय के कारण, दिल्ली सुल्तान की स्थापना, तुर्की की सफलता और राजपूत राज्यों की विफलता के कारण। प्रस्तावना। भारत ने 8वीं शताब्दी की शुरुआत में मोहम्मद बिन कासिम द्वारा अरब आक्रमण के साथ इस्लाम और इस्लामी राजनीति के आगमन को देखा। भारत में अधिकांश आक्रमण और पश्चिमी दौरों से हुए हैं और ये क्षेत्र हर समय अस्थिरता से ग्रस्त था। इस इकाई में हम पढ़ेंगे कि अरब सिंध में कैसे और क्यों आए। यह वह समय था जब उत्तर भारत में राजनीतिक विघटन था। सिंध की अरब विजय ने भविष्य के आक्रमणों के लिए ज़मीन तैयार की। 10वीं शताब्दी के अंत में भारत में महमूद गजनी के आक्रमण के लगभग 150 साल बाद मोहम्मद गोरी के आक्रमण हुए थे। 13वीं शताब्दी की शुरुआत में तुर्कों द्वारा दिल्ली सुल्तान की स्थापना हुई। हम तुर्कों की जीत और उत्तरी भारत के अग्रणी राजपूत राज्यों की विफलता के कारणों का भी विश्लेषण करेंगे। 18वीं शताब्दी में सिंध भारत में शुष्क और अर्धशुष्क पश्चिमी क्षेत्रों में एक क्षेत्र है जो अब पाकिस्तान में है। इसका महत्व काफ़ी हद तक चीन से अरब दुनिया और पश्चिमी के व्यापारियों मार्ग पर अपने रणनीतिक स्थान के कारण था और इसलिए इसकी विजय सभी के लिए आकर्षण थी। बहुत कम वर्षों वाला ये ज़्यादा सीमावर्ती राज्य हिंदुओं और बौद्धों द्वारा बड़े पैमाने पर आबाद था। एक साक्ष्य जो हमें अरब आक्रमण का बहुत प्रामाणिक लेकिन संक्षिप्त विवरण देता है वह है बालाधुरी का फतुहा और चचनामा। अरब विजय से पहले सिंध फ्रांसीसियों और यूनानियों द्वारा व्यापार के लिए अपने रणनीतिक स्थान और लाभ की संभावना के लिए महत्वपूर्ण था। सिंध की बहुत सी क्षेत्रीय और ऐतिहासिक पहचान कुषाण राजा कनिष्क के कारण थी, जिन्होंने इस क्षेत्र की बौद्ध पहचान को मजबूती से स्थापित किया था। बाद में वह ब्राह्मण चच के नियंत्रण में आ गया, जिसके वंश का स्थापन आक्रमणकारी कासिम ने ले लिया। अरब आक्रमण के लिए कारण। इस प्रश्न का उत्तर देना आसान नहीं है कि अरबों ने सिंध पर आक्रमण क्यों किया। विशुद्ध रूप से धार्मिक से लेकर क्षेत्रीय तथा क्षेत्रीय से लेकर व्यापार तक कई कारण प्रस्तुत किए गए हैं जिन्होंने अरबों को भारतीय महाद्वीपीय की सीमाओं तक पहुंचाने के लिए प्रेरित किया। दाहिर एक शक्तिशाली राजा था, लेकिन संवाद लूट में हिस्सा लेता था। इस तरह के बहाने से गुस्से अल-हज ने अपने चचेरे भाई और बसल कासिम को इस क्षेत्र पर हमला करने के लिए भेजा। ये सैन्य अभियान शुरू करने के लिए एक बहुत ही मालूमी कारण लगता है। उत्तर में किसी भी आक्रमणकारी के लिए पहला बंदरगाह सिंध था। सामान्य तुर्क अरब दुनिया से परे पहुंच का विस्तार करते हुए भारत और चीन संवाद प्राकृतिक आकर्षण थे। हालांकि दोनों को जीतना मुश्किल था। हाल के लेख ने सुझाव दिया है कि अरब सिंध की व्यापारिक क्षमताओं से प्रेरित थे। प्रमुख व्यापारिक मार्गों और मेल के प्रवाह पर नियंत्रण निश्चित रूप से किसी भी राजनीतिक शक्ति के लिए एक आकर्षण था। डेरेल मैगनीन ने तर्क दिया है कि चीन की भूमि पर लंबे और थकाऊ व्यापार मार्ग की तुलना में सिंध नदी मार्ग और सिंध के समुद्र तट ने लंबी दूरी के व्यापार को सुविधाजनक बना दिया। मैकलीन का तर्क है कि अरबों की व्यापारिक पृष्ठभूमि को देखते हुए व्यापार मार्गों को नियंत्रित करने में उनकी गहरी रुचि को समझना आसान होना चाहिए। अरबों के भारत और कई अन्य एशियाई देशों के साथ व्यापक व्यापारिक संबंध थे। वे दोनों भूमि और समुद्री मार्गों में अच्छे थे और मार्गों से बहुत परिचित थे। यही कारण हो सकता है कि अरब सेना इच्छा शक्ति के साथ इतने विस्तार की योजना बना सकती थी। व्यापारियों के साथ मजबूत और सक्रिय संबंधों ने हमेशा अरबों और अन्य आक्रमणकारियों की मदद की, उनका मार्गदर्शन किया और उन्हें प्रावधानों के साथ आपूर्ति की। मैकलीन ने तर्क दिया है कि स्थानीय शासक दाहिर ने व्यापारियों को बहुत कम महत्व दिया और यहाँ तक कि लाभ के लिए लुटेरों का साथ दिया। इसे व्यापारियों को व्यापार के अनुकूल आक्रमणकारियों को समर्थन देने के लिए प्रेरित भी माना जा सकता है। महमूद बिन कासिम और अरब आक्रमण। सिंध पर हमले की योजना सिराज में बनाई गई थी, जहां 6000 शियाई लोगों की एक संगठित और उच्च प्रतिबंध सेना इकट्ठी हुई। टेंट के लिए सुई और धागे सहित अंतिम विवरण के लिए सभी तैयारियों की गई थी। कासिम ने भूमि मार्ग लिया। समुद्री मार्ग से एक अन्य दल दाबुल में आक्रमणकारियों सेना में शामिल हो गया। ऐसा संभवतः संदेह से बचने के लिए किया गया था। उन्होंने सिंध में अपने क्षेत्रीय अधिग्रहण का विस्तार करने के लिए हिंसक और सुलह के दृष्टिकोण की मिश्रित रणनीति अपनाई। उन्होंने रावर, ब्रह्मवाद, इसकलैंड और तुल्लान जैसे स्थानों पर जहां स्थानीय लोगों ने प्रतिरोध किया, क्रूर बल की नियुक्ति की और रूड, न्यून, सिविस्तान, अम्बील, ब्यूधिये, बेट, सिवदी और अरोल जैसी जगहों पर आम बल की नियुक्ति की। इस तरह की रणनीति ने सफलतापूर्वक काम किया। स्थानीय शासक दाहिर ने आक्रमणकारियों का शायद ही कोई प्रतिरोध किया। इतिहासकार ईश्वरी प्रसाद कहते हैं कि सिंध के शासकों को आत्मसमर्पण एक तर्क था और समकालीन सूत्रों ने उल्लेख किया है कि मुख्य मंदिर ध्वज का गिरना एक अपशकुन मान इसे अरब विजय से जोड़ जोड़कर देखा जाने लगा। CV वेद लिखते हैं कि अरब विजय के प्रमुख कारणों में युद्ध के बेहतर हथियार, अरबों द्वारा युद्ध में खगोल का प्रयोग शामिल था। यह तकनीक सिंध की सेना के लिए नई थी और भारी विनाश का कारण बनी। दाहिर की सेना को हराने के बाद अरबों ने दाबुल में एक उपनिवेश बस्ती की स्थापना की, एक मस्जिद का निर्माण किया और 4000 सैनिकों को छोड़ दिया और सिंध के काफ़ी हिस्सों को जीतने के लिए आगे बढ़ने से पहले विजयी शहर को नियंत्रित किया। अगला लक्ष्य निरून में बिना किसी प्रतिरोध के सामानी बौद्ध ने धन की पेशकश की और युद्ध को टालने की कोशिश की। अरब सिंधु नदी के पार विस्तान चले गए। पचरावस्त्राज के शासन दाहिर के चचेरे भाई कठोर प्रतिरोध की तैयारी में थे। बौद्धों ने अरबों के साथ शांति के लिए पत्र लिखा। विभाजित सिविस्तान अरबों की ताकत का सामना नहीं कर सका और हार गया। बौद्धों सामानी का वसीयत दिया गया और बाकी को तबाह कर दिया गया। जाहिर से पक्ष युद्ध करने के लिए सिंध नदी पार करनी थी और नदी पार करना अरब सेना और घोड़ों के लिए थकाऊ था। इस मोड़ पर अल-हिज ने 2000 घोड़े का प्रबंधन भेजा और एक सलाह दी कि दुश्मन को न केवल युद्ध के मैदान में बल्कि शिकस्त और विश्वासघात से भी जीता जा सकता है। कासिम को भेद के नए गवर्नर की मदद मिली, जिसने सिंधु पर नावों के पुल बनाने में भी मदद की। दूसरी तरफ दाहिर अपने बेटे और सैनिकों के साथ अरबों से लड़ने के लिए इंतजार कर रहा था। युद्ध के दौरान दाहिर अपने हाथी से गिर गया और उसे अरबों ने मार डाला। इस प्रकार 712 में भारत के इतिहास में एक नया अध्याय लिखा गया। ये ध्यान रखा जाना चाहिए कि आक्रमणकारियों की नीति और रणनीति का उद्देश्य हमेशा जीत था। अल-हज ने अक्सर कासिम को सलाह दी कि वह उदारवादी अमन की नीति का पालन नहीं करे, लेकिन अपने जनरलों को सलाह दी थी कि अगर दुश्मन कोई प्रतिरोध नहीं दिखाए और इस्लाम स्वीकार करने या जजिया गैर मुसलमान द्वारा धर्मांतरण से बचने के लिए भुगतान किया जान वाला एक कर अदा करने के लिए सहमत है तो युद्ध की आवश्यकता नहीं थी। नई अरब सरकार ने धीरे धीरे नए अधिग्रहीत क्षेत्रों पर अपनी पकड़ मजबूत कर ली। समाज के प्रभावशाली वर्गों को बख्शा गया क्योंकि शासन करने के लिए उनके समर्थन की आवश्यकता थी। अरबों ने हजारों लोगों को मार डाला और विजय के रास्ते में आने वाली किसी को भी नहीं छोड़ा। सिंध में हिंदू धर्म का अस्तित्व और बौद्ध धर्म के लगभग गायब होने के कारण रोचक हिंदू आमतौर पर कृषक और राजस्वदाता थे और बौद्ध मुख्य रूप से अरबों के साथ लंबे समय तक व्यापारिक संबंध रखने वाले व्यापारी थे। हिंदू कृषक जनसंख्या ने अरबों का विरोध नहीं किया और क्रूरता से बच गए। बौद्धों के गायब होने के लिए तीन कारण हैं। वह सभी गैर अरब क्षेत्रों में चले गए होंगे जहां हिंदू अब भी राजनीतिक नियंत्रण रखते हैं। दूसरा, उन्होंने स्वयं को हिंदू जनसंख्या के साथ मिला लिया, जैसे कि शेष भारत में हुआ। तीसरा, वह स्वेच्छा से या जबरन इस्लाम में परिवर्तन हो गए। परा क्षेत्रीय संबंध। 9वीं शताब्दी के अंत में अब्बासीन खलीफा ने शक्तिशाली साम्राज्य का विघटन हुआ। उन्होंने खलीफा का एक नाम मात्र की शक्ति को स्वीकार कर लिया। उन्होंने मान्यता या मंसूर का एक औपचारिक पत्र प्रदान करने उनकी स्थिति को वैधता दी गई। इन नए राज्यों के शासक ज़्यादातर तुर्क थे और उन्हें सुल्तान कहा जाता था। तुर्क घुमंतू थे और 8वीं शताब्दी के बाद से ट्रांस आक्सियाना के क्षेत्र में घुसपैठ कर रहे थे। तुर्की ने खान बदोशों की पृष्ठभूमि ने उन्हें प्राकृतिक और तेज योद्धा बना दिया था, जिसने उन्हें घुड़सवारी और तीरंदाजी के असाधारण कौशल मिले। आंतरिक गड़बड़ी ने अक्सर इनके इलाके के ईरानी शासकों और अब्बासिद खलीफों को भाड़े के सैनिकों के रूप में भर्ती करके तुर्कों को बल के रूप में लाने के लिए प्रेरित किया।
कुछ को दास, कुछ को महल रक्षक बनाया गया और उन्हें इस्लाम में परिवर्तन कर दिया गया। इससे उन्हें एक अलग पहचान मिली। तुर्कों लड़ाकों ने ईरानी भाषा और संस्कृति को आत्मसात किया जो इस क्षेत्र में प्रमुख थी। इस प्रकार तुर्की प्रवासी एक ही समय में इस्लामीकृत और फ्रांसीकृत हो गए। इस इस्लामीकृत और फ्रांसीकृत तुर्की लड़ाकों ने बाद में तुर्कों की जनजातियों से लड़ाई लड़ी जो अभी भी इस्लाम में परिवर्तन नहीं हुई थी और बाद में भारत में विस्तारित हुई। अब्बासीद पतन के बाद इस क्षेत्र में मंगोल प्रमुख चंगेज़ खान द्वारा 13वीं शताब्दी में गजनवी 962 1186 संबंधित 874 999 और फिर खवारिज़मी राज्य नष्ट कर दिया गया। उत्तरी भारत में राजपूत शासकों की तरह वे भी हमेशा एक दूसरे से लड़ते रहे। नए इस्लामिक तुर्कों की आक्रामकता कई कारकों द्वारा सहायता प्राप्त भी। सबसे पहले उन्होंने मध्य एशिया के बेहतरीन घोड़े का उपयोग उत्कृष्ट रूप में किया। घुर घुर गोर राज्य के आसपास के पहाड़ धातुओं में समृद्ध थे और बड़ी मात्रा में लोहा उपलब्ध था। घुर के लोगों ने युद्ध हथियारों और उपकरणों के उत्पादन में विज्ञानीता हासिल की और उन्हें पड़ोसी देशों के निर्यात किया। अपनी आजीविका के लिए लूट पर निर्भर उन्होंने इस्लाम के विद्रोहियों के खिलाफ लड़ाई लड़ी। गजनी की भावना जो पहले गैर इस्लामिक तुर्कों के खिलाफ लड़ने के लिए इस्लाम इस्तेमाल की गई थी, बाद में भारत में अविश्वासियों के खिलाफ इस्तेमाल की गई। गजनी का मोहम्मद गजनी महमूद गजनवी आंदोलन के साथ पहले से जुड़ा हुआ था। लोग महमूद और उत्कृष्टता से जुड़े गए क्योंकि भारतीय अभियानों से धन की प्राप्ति हुई और इस धन की अतिशयोक्ति ने भर्ती को आसमान बना दिया। मध्य एशिया में तुर्कों की सेना शक्ति के विकास में इता और गुलामी की सभ्यताओं ने मदद की। इता नगद वेतन के बदले में एक निर्दिष्ट क्षेत्र का राजस्व देने की प्रणाली थी। बदले में इता धारण करने के दायित्व घोड़ों और उपकरणों के साथ निश्चित संख्या में सैनिकों को बनाए रखने और उन्हें सुल्तान को प्रस्तुत करना था। इता गैर वंशानुगत और हस्तांतरणीय था। ये भारत में तुर्कों विस्तार का मुख्य साधन बन गया। इसके अलावा मध्य एशिया में तुर्कों शासक राजवंशों ने गुलामों को अपनी सैन्य और प्रशासनिक शक्ति की रीढ़ बनाया। मध्य एशियाई छापेमारी के दौरान पकड़े गए या समरकंद और बोखरा के गुलाम बाजारों में खरीदे गए। निष्ठावान, वफादार और प्रतिभाशाली दासों ने अपने सुल्तानों की सेवा में अपना जीवन शुरू किया और विशेष योग्यता हासिल की। भारत में तुर्क महमूद गजनी और हिंदूशाही। एक तुर्की गुलाम और बल्ख ने समाप्ति गवर्नर अल-ग्रीन ने 961 में अफगानिस्तान में गजनी में एक स्वतंत्र राज्य की स्थापना की थी। 1977 में गजनी गजनीविड साम्राज्य प्रमुखता से आया, जब अलग्रीन को मारने वाले सुबुक्तगीन ने मध्य एशिया के निकटवर्ती हिस्सों में ट्रांस पर कब्जा कर लिया। हिंदू शाही राज्य का सिंधु क्षेत्र। 1990-91 में पूर्वी अफगानिस्तान और पंजाब के हिंदू शाही शासक जयपाल और निर्णायक हार का सामना किया और गजनी को काबुल और जलालाबाद के प्रांतों में मिला दिया। महत्वपूर्ण बिंदु ये है कि 10वीं शताब्दी के अंत तक भारत जाबुलिस्तान और अफगानिस्तान के बाहरी गढ़ खो चुका था और इसलिए भारत पर आक्रमण की सर्वाधिक संभावना थी। 1999 में गजनी में सिंहासन पर बैठने वाले महमूद को मध्य एशिया और पूर्वी इस्लाम की दुनिया में गजनी को शक्तिशाली बनाने की महत्वाकांक्षा थी। भारत में उनकी रुचि देश की अलौकिक संपदा और पंजाब की उर्वरता पर आधारित थी। मैदान हिंदू कुश के बंजर पहाड़ों से और भी अधिक समृद्ध और आकर्षक लग रहा था। भारत में घुसपैठ बड़े पैमाने पर छापेमार रही, जिसका उद्देश्य मुख्य रूप से गजनी खजाने की भरपाई करना था। लूटी हुई संपत्ति का इस्तेमाल सेनाओं को वित्त देने के लिए किया जाता था ताकि गजनवी राज्य को बनाए रखा जा सके। इसमें भाड़े के व्यापारी भी शामिल थे, जिसके नियोजित का मतलब था कि सेना हमेशा कार्रवाई के लिए तैयार थी। जहां लूट में युद्ध के कैदी शामिल थे, उन्हें दास के रूप में बेच दिया गया। ये छापे एक वार्षिक विशेषता थी और व्यापक रूप से अलग अलग क्षेत्रों में उनकी सफलता महमूद की सेना की गतिशीलता और प्रभावशीलता को दर्शाती है। अभियानों की सावधानीपूर्वक योजना से मानसून की बारिश से पहले फसल के दौरान भारत में तुर्कों सेना का आक्रमण हुआ। महमूद के ऊपर भारत में 1000 और 1027 के बीच त्रे लूटपाट अभियानों के नेतृत्व किया। अपने शुरुआती छापों के बाद सीमावर्ती चौकियों के खिलाफ उन्होंने हिंदू शाहियों के खिलाफ 1001 में अपनी पहली शानदार जीत हासिल की। पेशावर के पास जयपाल को हराया और शाही की राजधानी बेहिंद उदयभंद का पेशावर में तोड़फोड़ की। इस झटके के बाद भुज शाहियों ने भारत में महमूद के आगे बढ़ने के लिए एक गंभीर बाधा को जारी रखा। गजनवीद को पंजाब में घुसने से पहले जयपाल को मारने वाले आनंदपाल के खिलाफ पेशावर के पास 1006 और 1009 में दो गंभीर लड़ाई लड़नी पड़ी। 1015 महमूद ने लाहौर तक लूट लिया। जल्द ही गजनवीद साम्राज्य में झेलम नदी तक विस्तार किया। 1004-1006 महमूद ने सिंध तक पहुंचने के साथ सिंधु मैदानों के बीच में सामरिक महत्वपूर्ण के शहर सुल्तान के शासक पर बार बार हमला किया। सुल्तान फारस की खाड़ी और पश्चिमी भारत के साथ आकर्षण व्यापार का एक प्रमुख बिंदु था। इस प्रकार 1990-91 से 1015 तक की अवधि अफगानिस्तान और उस दौरान पंजाब और मुल्तान के बीच हुई संघर्ष का दौर था, जो गजनवी से हार गए थे। महमूद ने भारत के बाहरी गढ़ों को जीत लिया और भविष्य के तुर्की आक्रमणों और गंगा और यमुना दोआब में विस्तार के लिए एक सुरक्षित आधार प्रदान किया। महमूद गजनी की गंगा घाटी में आक्रमण। 10वीं शताब्दी के मध्य में तीन प्रतिद्वंद्वी और समान रूप से शक्तिशाली राज्यों के लगभग एक साथ गिरावट देखी गई। गुर्जर प्रतिहार, पाल और राष्ट्रकूट। गंगा के मैदानों, विशेष रूप से कन्नौज पर नियंत्रण के लिए राजनीतिक चढ़ने के लिए प्रयास करने वाली तीन शक्तियाँ लगातार 8वीं से 10वीं शताब्दी तक टकराती रही। इसके पतन के साथ कई राज्य उत्पन्न हुए, जिसमें सबसे प्रमुख थे कलिंजर और महोबा के चंदेल, राजस्थान में चहमान, मालवा के परमार या पामार और गुजरात के चालुक्य या सोलंकी। बंदेर में इनके कोई संबंध थे जो कई बार अपने आधिपत्य की मदद करते थे, लेकिन अक्सर स्वतंत्र होने की आकांक्षा रखते थे। पंजाब को अपने पूर्वी पर्याय के रूप में घोषित करने के बाद महमूद गजनी ने 1015, 1019 और 1021 में तीन अभियान गंगा घाटी में किए। इन छापों का उद्देश्य अपने मध्य एशिया अभियानों के लिए धन अर्जित करना था, साथ ही राज्यों को स्थिर रखना भी था। 1010, 1026 में महमूद के आक्रमणों पर थानेश्वर, मथुरा, कन्नौज और अंत सोमनाथ के मंदिर कब्जों पर ध्यान केंद्रित किया। ये सभी अपनी भूमि को बंदोबस्तों से प्राप्त नज़दीकी सुनहरे चित्रों, आभूषणों और राजस्व अपार धन के भंडार थे। इस गतिविधि से व्यापार के मुनाफे में निवेश किए गए धन भी मंदिर के खजाने में आए। इन मंदिरों की लूट ने महमूद को पर्यंत रूप से लूटने के अलावा गंजी की उपाधि दिलवा दी। सोमनाथ मंदिर का धन बहुत चर्चित था, सभी को ज्ञात थी, जिसे महमूद का आक्रमण परिहार्य हो गया। अंतर्देशीय और समुद्री व्यापार दोनों के लिए भी सोमनाथ एक महत्वपूर्ण केंद्र था। इसका बंदरगाह वेरावल शहर से सटा हुआ था और इसे क्षेत्र के प्रमुख बंदरगाहों में से एक था, जिसमें घोड़े का आयात व्यापार का सबसे लाभदायक सामान था। रोमिला थापर के अनुसार सोमनाथ पर हमला करने के महमूद के दृढ़ संकल्प का एक आंतरिक कारण पश्चिमी भारत में घोड़ों की अरब आपूर्ति मूर्ति में हस्तक्षेप करना हो गया, जिससे गजनी के महत्वपूर्ण से घोड़ों में पहले के लाभदायक व्यापार को खतरा होता। जरूद्दीन मोहम्मद गोरी 12वीं शताब्दी के मध्य में गजनवी का अंतिम पतन और धुरी की शक्ति में वृद्धि देखी गई। धुरी एक छोटा सा पृथक क्षेत्र था जो कि उत्तर पश्चिमी अफगानिस्तान में गजनवी साम्राज्य के सैलूक के बीच पहाड़ों में स्थित था। अपने गजनवी पर्वतीय की तरह खुरासान और मक्र के वर्धित क्षेत्रों पर नियंत्रण के लिए धुरी ने लगातार सेलजुक के साथ संघर्ष किया। खुरासान में अपने अधिकारों को बनाए रखने में धुरी की विफलता, जो अंत ख्वारिज्म द्वारा कब्जा कर लिया गया था, और औसत भर में सेलजुक और तुर्की जनजातियों के साथ उनके सख्त संघर्ष ऐसे कारक थे जिन्होंने धुरी को भारत की ओर मजबूत किया। 1173 में जरूद्दीन मोहम्मद गजनी में सिंहासन पर बैठा और भारत की योजनाबद्ध विजय के लिए अपनी सारी शक्ति लगा दी। ये महसूस करने के बाद कि वह महमूद गजनी के विपरीत मध्य एशिया में कुछ भी हासिल नहीं कर सकता, वह भारत में एक राज्य की स्थापना करने के बारे में सोच रहा था। उसके गोमर दर्जे से सिंध के मैदानों में प्रवेश किया, न कि उत्तर में खैबर दर्जा से अपना भारतीय अभियान 1175 में सुल्तान पर एक सफल हमले के द्वारा शुरू किया। सुल्तान करमतियों के अधीन था जो भारत और ईरान की सीमाओं पर फैले हुए थे। इसके बाद भट्टी राजपूतों ने से उस उच्च पर कब्जा कर लिया। 3 साल बाद 1178-79 में उसने उच्च और मुल्तान के माध्यम से गुजरात और लहरवाला तक मार्च किया। हालांकि नहरवाला के राजा राय भीमदेव ने अनहिलवाड़ा में मुइज़ुद्दीन को करारी हार दी। हलवार की हार जरूद्दीन के लिए सेना रणनीति का सबक थी। उसे भारत की आगे की विजय पर पहुंचने से पहले पंजाब और सिंध में एक उपयुक्त आधार बनाने की आवश्यकता का एहसास किया।
तदनुसार राजस्थान से पहले हमले को पंजाब में स्थानांतरित करते हुए अपनी पूरी योजना को शोषित किया। और पंजाब में पेशेवर के खिलाफ एक अभियान शुरू किया। गजनविदों के खिलाफ विजय प्राप्त करते हुए लाहौर और देवर क्षेत्र को जीत लिया। 1184-85 में उसके सियालकोट पर कब्जा कर लिया। 1186 में उसने अंतिम गजनवी शासक खसरू मालिक को मतृत कर दिया और लाहौर पर कब्जा कर लिया। जलालुद्दीन के पास अब अपनी सेना शक्ति को आधार दोनों ही थे। तराइन की लड़ाई 1191-1192। सिंध और पंजाब में अपनी स्थिति को मजबूत करने के बाद जलालुद्दीन धूरी ने राजपूत राज्यों के युद्ध शुरू किया। उपजाऊ गंगा के मैदानों को नियंत्रित किया। धूरी और चौहानों के बीच संघर्ष तरहिंदा भाटिया पर प्रतिद्वंद्वी दावों के साथ शुरू हुआ। जलालुद्दीन ने 1191 में तंबरहिंद के किले पर हमला किया और कब्जा कर लिया, जो दिल्ली और गंगा के मैदानों की रक्षा के लिए रणनीतिक रूप से महत्वपूर्ण था। पृथ्वीराज ने इस रणनीतिक किले से धुरितों को हटाने के लिए तुरंत बंदरहिंद की ओर प्रस्थान किया। उन्होंने 1191 में तराइन के युद्ध में पूरी जीत हासिल की। हालांकि पृथ्वीराज अपनी जीत का लाभ उठाने में विफल रहे और उन्होंने विवादित धुरित सेना को नष्ट करने या किले को प्रभावी ढंग से हासिल करने का प्रयास नहीं किया। यह या तो इसलिए हो सकता है क्योंकि वह अपने आधार से दूर शत्रुतापूर्ण क्षेत्र में उद्यम नहीं करना चाहता था, क्योंकि उन्होंने सोचा कि गजनवी की तरह धूरी भी पंजाब पर शासन करने के लिए संतुष्ट होंगे। इस प्रकार दूरदर्शिता की कमी के कारण उन्होंने तंबरहिंद की घेराबंदी को केवल एक लड़ाई के रूप में माना है। धुरित प्रमुख के साथ भविष्य की प्रतियोगिता के लिए बहुत कम तैयारी की, जो 1192 में एक बड़ी ताकत और बहुत सावधान तैयारी के साथ लौटा। 1192 में तराइन की दूसरी लड़ाई को भारतीय इतिहास में एक निर्णायक मोड़ के रूप में माना जाता है, जो तुर्कों की लड़ाई तुर्कों की चढ़ाई का मार्ग प्रशस्त करता है। पृथ्वीराज को पूर्ण पराजय का सामना करना पड़ा। धूरी ने अजमेर, हिसार और सिरसा तक के क्षेत्र पर कब्जा कर लिया और अपने विश्वसनीय गुलाम कुतुब उद्दीन ऐबक के अधीन रख दिया। ऊपरी गंगा की घाटी में तुर्क विस्तार। चंदवार की लड़ाई 1194। आरंभ में धूरी तुरंत सभी विजयी प्रदेशों के प्रशासन को नहीं संभाल सकते थे। कुछ स्थानीय शासकों ने अधीनस्थ क्षमताओं में शासन करना जारी रखा, हालांकि यह व्यवस्था अस्थायी थी। ऐबक के नेतृत्व में तुर्कों सभी दिशाओं में क्षेत्रीय प्रगति करते रहे। ऐबक ने ऊपरी दोआब में सैन्य पैर जमाने के लिए यमुना को पार किया। उसने डोर राजपूतों के अधीन मेरठ और बारा आधुनिक बुंदेल शहर पर 1192 में विजय प्राप्त की। ऐबक ने 1193 में दिल्ली पर कब्जा कर लिया और इसे भारत में तुर्की अभियानों का मुख्य आधार बनाया। अजमेर पर कब्जा कर लिया गया और एक तुर्की गवर्नर के प्रभार में रखा गया। 1194 में ऐबक ने दूसरी बार यमुना को पार किया और कोइल अलीगढ़ पर कब्जा कर लिया। दिल्ली क्षेत्र में अपनी स्थिति मजबूत करने के बाद धूरी ने अब कन्नौज के खंडवाल राजा जयचंद पर हमला किया। 1194 आधुनिक इटावा जिले में चंदावर की लड़ाई में जयचंद को हार का सामना करना पड़ा। हालांकि पूरे खंडवाल राज्य को तुर्कों नियंत्रण में नहीं लाया जा सकता, लेकिन इसके बनारस और आसानी जैसे कई जगहों पर सैन्य स्थापना का अवसर प्रदान किया। इस प्रकार 1192 में तराइन की लड़ाई और 1194 में चंदवार ने उत्तरी भारत में तुर्कों शासन की नींव रखी। हालांकि सभी विद्रोह को मिटाने के लिए और भारत में अपनी पकड़ मजबूत करने में तुर्कों का 50 साल और लग गए। तुर्कों ने दिल्ली और मालवा के बीच रणनीतिक किलों को जीतने की कोशिश की। जलालुद्दीन ने भट्टी राजपूतों से बायना के देजिए किलों 1195-96 में चालुक्य से गवसियर प्रतिहारों, अग्निहलवाड़ा और 1197-98 में बदायूं पर कब्जा किया। 1202 के आसपास कालीजर, महोबा और खजुराहो पर भी कब्जा कर लिया गया था। 1203 के बाद तुर्कों पूर्वी प्रांतों में प्रवेश कर गए। बिहार और बंगाल को धुरी के एक अन्य सेना नायक मोहम्मद बिन बख्तियार खिलजी ने जीत लिया था। तुर्की सफलता और राजपूतों की विफलता के कारण उन भारत के प्रमुख राजपूतों राज्यों पर तुर्की आक्रमणकारियों की जीत एक ऐसी घटना जिसके स्पष्टीकरण की आवश्यकता है। ये विशेष रूप से ऐसा है क्योंकि उस समय के गुजरात रियासतों में से कई आकार, जनसंख्या का राजस्व संसाधनों के मसले में बेहतर थे। कुछ उपजाऊ क्षेत्रों जैसे कि खुरासान, ट्रांसोक्सियाना, फेजियम को छोड़कर इस क्षेत्र का अधिकांश भाग पहाड़ी और शुष्क और दुर्गम था। इसके अलावा यह पूरी तरह से ऑक्सस में गजल जनजातियों द्वारा लंबे समय तक लूटा गया था। दूसरी ओर राजस्थान और बुंदेलखंड के बाहर राजपूतों के नियंत्रण में बहुत उपजाऊ और उत्पादन क्षेत्र थे। किसी भी लड़ाई में राजपूत राजाओं की ओर से सैनिक की जनसंख्या तुर्कों की तुलना में कहीं अधिक बड़ी थी। क्षेत्र की जीत में प्रमुख तत्व उनकी उन्नत सैन्य तकनीक और रणनीति थी। राजपूत सेनाओं के विपरीत अच्छे मध्य एशिया घोड़े की सुदृढ़ीकरण ने तुर्कों घुड़सवार सेना के लिए एक बेहतर पशुधन प्रदान किया जो लड़ाई के उत्कृष्ट रूप से उपयोग किए जाते थे। भारतीय सेना हमेशा घुड़सवार सेना का उपयोग करने से सावधान थी। लोहे के रकव का उपयोग करने वाले सभी बख्तरबंद घुड़सवार 10वीं शताब्दी से यूरोप और मध्य एशिया में युद्ध के तरीके को पूरी तरह से बदल चुके थे। तुर्क युद्ध की नई शैली में निपुण हो गए थे, जिससे पैंतरेबाज़ी करने की क्षमता अधिक हो गई और जिसमें वेग और प्रकाश उपकरणों पर जोर दिया गया। लोहे की रखाव ने आश्रय होनी पुरुषों को आगे बढ़ना और यहाँ तक कि तेजी के साथ पीछे हटना, भले या लाश और धनुष को काड़ी से रोकना, बिना रोक टोक के या बिना हार के और घोड़े के बिना प्रभाव के परिणाम के रूप में। दूसरी ओर भारतीय सेना रणनीति ने गतिशीलता की तुलना में वजन को अधिक महत्व दिया। हाथी और पैदल सेना शासित राजपूत सेना एक धीमी गति से चलने वाली द्रव्यमान था। वे तेजी से आगे बढ़ने की बजाय कुचलने में विश्वास रखते थे। तेज गति से चलने वाली घुड़सवार सेना के खिलाफ खड़े होने पर वे स्थित साबित हुए। दूसरे अलावा तुर्क तेजी से उन किलों पर कब्जा करने पर ध्यान केंद्रित करने लगे जिनका रणनीतिक लाभ था और राजपूत सेना को इसलिए पहाड़ी इलाकों में रक्षणात्मक रूप से मजबूर होना पड़ा। खुरियाला युद्ध तुर्की सेनाओं को पेशेवर करने का एक प्रभावी साधन हो गया था, लेकिन इसका प्रभावी ढंग से उपयोग नहीं किया गया था। उत्तर पश्चिमी द्वारों की रक्षा करने की आवश्यकता की बुनियादी कमी थी। उत्तर भारत में प्रमुख शक्ति की अनुपस्थिति और रणनीतिक चेतना की कमी के कारण गुर्जर प्रतिहार साम्राज्य के पतन के बाद कन्नौज, मालवा में अपार, गुजरात में चालुक्य, अजमेर में चौहान, दिल्ली में तोमर, बुंदेलखंड में चंदेल आदि छोटी छोटी स्वतंत्र शक्तियाँ पैदा हुई। यह राज्य अंतहीन लड़ाई और अभियान में शामिल थे। एक दूसरे ने अपने संसाधनों, ऊर्जा को समाप्त कर दिया। राजपूत राज्य मोहम्मद गजनी की मृत्यु के बाद पश्चिम और मध्य एशिया में गजनवी शक्ति के तेजी से पतन के बावजूद पंजाब के गजनवियों को बाहर निकालने के लिए हाथ मिलाने और असमर्थ थे, अनिच्छुक थे। दूसरी ओर महमूद और उत्तराधिकारी आक्रामक रूप से बने रहे और राजस्थान में अजमेर और उसके बाद कन्नौज और बनारस तक के गंगा के इलाकों में छापे मारते रहे। उपसार 9वीं शताब्दी में धीरे धीरे सिंध से लेकर कश्मीर तक क्षेत्र जीत लिया गया। अगले कुछ सदियों में उपमहाद्वीपीय के विभिन्न क्षेत्रों में भी इस्लामी राज्यों की स्थापना हुई। शुरू में सिंध पर अरब वास्तुकला का प्रभाव अधिक था, लेकिन क्योंकि वह केवल उसी से पराजित थे, लेकिन बहुत बाद में स्थानीय शैली का अपना शुरू कर दिया और इसे इस्लामी वास्तुकला के साथ आत्मसात कर लिया। भारत में महमूद गजनी की प्रमुख रुचि इसकी संपत्ति थी, जिसका उपयोग उन्होंने मध्य एशिया में एक विशाल साम्राज्य के निर्माण में किया। गजनी द्वारा अफगानिस्तान और पंजाब की विजय ने भारत के उत्तर पश्चिमी रक्षा को नष्ट कर दिया और भारत में आगे तुर्की विस्तार के लिए एक आधार प्रदान किया। कि 1175 और से 1206 तक मोहम्मद गोरी के आक्रमणों ने उत्तर पश्चिमी दरों की रक्षा में स्थानीय शासकों की विफलता को भी उजागर किया। अल बरूनी मध्य एशिया के विख्यात वैज्ञानिक और विद्वान ने भारत में 10 वर्ष बिताए, संस्कृत का अध्ययन किया और ब्राह्मणों के साथ ज्ञान का आदान प्रदान किया। किताब उल हिंद अल बरूनी द्वारा लिखा गया था। सारांश। 712 ईस्वी में मोहम्मद बिन कासिम ने सिंध पर आक्रमण किया, जो हिंदू शासक ताहिर द्वारा शासित था। गजनी के महमूद ने 1000 से 1027 की अवधि के बीच भारत पर 17 बार आक्रमण किया। ये नोट करने की बात है, गजनी के महमूद ने 1000 से 1027 की अवधि के बीच पर 13 बार आक्रमण किया। धूर के मोहम्मद के आक्रमण 1175 से शुरू हुए और 1206 में दिल्ली सुल्तान की स्थापना हुई। इन आक्रमणों से संकेत मिलता है कि भारत के उत्तर पश्चिमी हिस्सों का स्थानीय शासकों द्वारा ठीक से बचाव नहीं किया गया था। दोस्तों, चैप्टर खत्म हुआ। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें।